चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान देना। आज हम लोग स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट पढ़ेंगे। सबसे पहले स्क्वायर की बात करते हैं तो प्लीज सारे लोग अब गुड इवनिंग करना बंद कर दें, अब समय हो चुका है। Very good evening to all. Square पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले कितने ऐसे लोग हैं जो मुझे बता सकते हैं कि सर मुझे 40 तक का स्क्वायर याद है, कुछ लोग कहेंगे सर मुझे 50 तक का स्क्वायर याद है, कुछ लोग कहेंगे मुझे 30 तक का स्क्वायर याद है, कुछ लोग कहेंगे सर मुझे 20 तक का स्क्वायर याद है। अवधेश बिल्कुल मैसेज आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं। एवरी वन पे ना करें प्लीज, डायरेक्ट पे करें, ठीक है। चलिए, सो कितने लोगों को याद है 50 तक, कुछ लोग कह रहे हैं 30 तक, कुछ लोग कह रहे हैं ऋषि गुप्ता नमस्कार। स्क्वायर जल्दी से बताओ कितने तक याद है? 50 तक याद कर लिए। हम कह रहे हैं अगर 30 तक भी याद कर लोगे तो बहुत है। विवेक 20 तक याद किया है तो अब तो 20 से एज भी ऊपर हो गई होगी, हर साल एक याद करो, 30 साल तक 30 याद हो जाएंगे। लोगों सात 10 तक ठीक है, अब जो 10 तक याद है उनको तो हमें चेक ही देना पड़ेगा, उनके लिए तो कोई उपाय नहीं है। 10 तक नहीं, कम से कम 30 तक याद कर लो, कम से कम, ठीक है। ध्यान देना, एक हम आपको रूल समझा रहे हैं जो सब जगह काम आएगा, जनरल रूल है, गोल्डन रूल कह लो, सामान्य नियम है, हिंदी में कुछ भी कह सकते। एक संख्या हम ले रहे हैं, ध्यान देना। जैसे मैंने आपसे बोला कि 23 का सर स्क्वायर निकालिए, हो सकता है आपको 23 का याद हो, बहुत अच्छी बात है, बट अगर नहीं याद है तो कैसे निकालेंगे उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। एक तरीका है कि 23 इंटू 23 मतलब 23 इंटू 23 करना, गुणा करना, वो एक बेसिक बात है, वो आप जानते हो। लेकिन गुणा करके हो सकता है समय ज्यादा जाया हो, तो उससे आगे की बात हम कर रहे हैं, समझना। सबसे पहला काम करते हैं, इकाई वाला स्टेप ब्रेक कर लेते हैं, इकाई से संख्या को अलग कर लेते हैं, यूनिट प्लेस को अलग कर लेंगे। अब ये दो पार्ट में ब्रेक हो गया, ए और बी में। तो करेंगे क्या, दोनों संख्याओं का स्क्वायर लिखेंगे। 3 का वर्ग 9 होता है, पेयर में लिखना है तो 0 9 लिखेंगे, हमेशा ध्यान रखें। 2 का स्क्वायर 4 होता है, पेयर में लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इस साइड 0 है, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन राइट वाले का, 3 वाले का पेयर में लिखना जरूरी है। तो पहला स्टेप क्या किया, इकाई से ब्रेक किया। दूसरा स्टेप, दोनों संख्याओं के वर्ग को नोट डाउन किया, लिख लिया। इतना क्लियर सभी का?
आगे बढ़ते हैं, अगला स्टेप क्या है, ध्यान देना, अभी आंसर नहीं आया। अगला स्टेप क्या है, इस दो का तीन से गुणा कर लें पहले आपस में, दो का तीन से गुणा करो छह आएगा ना, जो भी आए उसका दो गुना कर लो बारह, तो बारह को जोड़ना है। जब जोड़ें तो एक बात ध्यान रखें, क्या ध्यान रखें, इकाई को छोड़कर लिखें, इकाई को छोड़कर, तो बारह नौ दो चार और एक पांच, आंसर हो गया पांच सौ उनतीस। ये तब लगाना होता है जब याद ही ना को, कसम खा लो याद ही नहीं करेंगे सर आप कितना भी कहिए, अदरवाइज कोई समस्या नहीं होगी। अगर याद है तब तो बहुत ही बेहतर। दिव्यांश नहीं आया, ध्यान देना, सब में ये ट्रिक सब में काम आएगी, गोल्डन है, कहीं भी लगा सकते हो। एक और एग्जांपल देंगे, ध्यान देना। मान लो हमने कहा सैंतालीस का बताओ, सैंतालीस के लिए क्या करें, सात का वर्ग उनचास लिख लो, इकाई से ब्रेक किया, सात का उनचास लिख लो, जीरो नहीं लगाएं क्योंकि उनचास पहले से ही दो अंकों के साथ है। चार का वर्ग सोलह लिख लो, फिर चार का सात से गुणा कर लो, चार सते अट्ठाईस, जो आए उसका दो गुना कर लो छप्पन, जोड़ देना, इकाई छोड़ देना, नाइन छह चार दस, सोलह पांच इक्कीस एक बाईस। सुमन आवाज नहीं आ रही बेटा, एक बार जरा रिफ्रेश कर लो, यहां तो आ रही है, नेटवर्क इशू तो नहीं है, प्लीज एक बार चेक कर लेना। अब किसको समझ आया, कोई ऐसा जो समझ पा रहा है, किसी को समझ आया? साउंड नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे? एक बार जरा चेक करके बताओ, साउंड नहीं आ रहा क्या? साउंड नहीं आ रहा तो लोग समझ कैसे रहे हैं? वॉइस क्लियर है, इसका मतलब समस्या यहां से नहीं है। चलो चेक कर लो। पिंटू कुमार कह रहे हैं सर लोगों के मैसेज मेरे में आ रहे हैं। एवरी वन पे मत करो भाई, एवरी वन पे करोगे तभी समस्या होगी, होस्ट वाले पे करो डायरेक्ट तो कोई समस्या नहीं होगी। चलो कोई बात नहीं, बड़ी संख्या कैसे करेंगे अभी बता रहे हैं लोग, कुछ बड़ी संख्या का भी बताएंगे। पहले ये बात बताओ, क्या इनमें समझ आया गया? दो अंकों तक समझ आ गया सभी को? एक हम नंबर देंगे, आप मुझे ट्राई करके बताओ। चौसठ का जरा जल्दी से निकाल के बताओ, पहले दो संख्या वाला बताओ फिर तीन वाला बताते हैं। आदिदेव बेटा चेक कर लो, गलती मत करो। बत्तीस जीरो नौ नहीं आएगा, सात चौको अट्ठाईस डबल छप्पन होता है, सोलह पांच इकतीस थोड़ी होता है, सोलह पांच इक्कीस होता है। चौसठ का बताओ, चालीस छियानवे, बहुत बढ़िया। विवेक, सुरेंद्र, सिप्रा, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल, जिन्हें आवाज नहीं आ रही प्लीज रीस्टार्ट कर लें फोन को, आ जाएगी। तो क्या हुआ, चार का सोलह, छह का छत्तीस लिख दिया, छह का चार गुना पहले चौबीस किया, उसका दो गुना अड़तालीस, अड़तालीस को जोड़ना है, जोड़ते समय इकाई छोड़ना है, छह आठ एक नौ छत्तीस चार चालीस, चालीस छियानवे। Omni Pandey very good. अभी भी कोई डाउट है दो अंकों की संख्या में किसी को? दो अंकों की संख्या में कोई डाउट है किसी को? Divya, anybody any doubt? अड़तालीस कैसे आया? देखो बेटा, छह इंटू चार चौबीस और उसका डबल अड़तालीस। किरण तिवारी मैसेज आप डायरेक्ट करो ना, डायरेक्ट। दिव्या चौरसिया मैसेज आ रहे हैं बेटा, मैसेज आ रहे हैं। ओके डन हो गया, समझ में आ गया सभी को। चलिए अब हम तीन अंकों की संख्या ले लेते हैं। मान लो एक संख्या हम लेते हैं तीन अंकों की, एक सौ चौबीस। क्या इसमें रूल लगेगा? बिल्कुल इसमें भी लगेगा, ध्यान देना। ब्रेकिंग चार से ही होनी, इकाई को ही अलग करना है। चार का सोलह, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, ऐसे लिख देंगे। फिर बारह इंटू चार करेंगे तो अड़तालीस आएगा और उसका भी डबल करना है तो छियानबे आएगा। इकाई छोड़ देना है, छह हो गया, छह एक सात हो गया, नौ चार तेरह, चौदह और एक पंद्रह। किसको क्लियर हुआ? बिल्कुल को होस्ट पे कर सकते हो बेटा। अमन सेठ, वो तो मैंने पहले ही बोला, जब आप लेट ज्वाइन करते हो तो पूरी बात सुनते नहीं हो, वो तो मैंने पहले ही बोला, गुणा तो कर ही सकते हो, लेकिन क्या एक सौ चौबीस इंटू एक सौ चौबीस जल्दी कर पाओगे? तो उसका तरीका है, गुणा तो सबको आता है, वो तो बचपन से लेके पचपन तक जानते ही हो। चलो क्लियर हो गया होगा, आगे बढ़ते हैं, आगे अगले स्टेप पे। अब तो कोई समस्या नहीं है। चलिए, तो ये दो या तीन में आराम से काम चल जाएगा। नहीं, दहाई वाली पिंटू अलग नहीं करना है।
नियम बनाने वाले ने एडिट का ऑप्शन नहीं दिया। अब अगर रूल एडिट कर लोगे तो कैसे होगा? अगली बात है, इकाई अंक पांच हो तो क्या करें? यूनिट पर पांच हो, इकाई अंक पांच हो, इकाई अंक क्या हो? पांच हो। जैसे पच्चीस, पचहत्तर, पंचानबे, एक सौ पंद्रह, कुछ भी इकाई में पांच हो तो डायरेक्ट हो जाएगा। ध्यान देना कैसे डायरेक्ट होगा। सबसे पहले तो इकाई में पांच है तो वर्ग पच्चीस होगा, पांच का वर्ग पच्चीस होगा, पांच का वर्ग पच्चीस होगा, पांच का वर्ग पच्चीस होगा। इसमें तो कोई समस्या नहीं होगी किसी को। प्रदुमन समझना भाई, क्या इसमें कोई समस्या है किसी को? अब क्या करेंगे, जो लिखा हुआ इधर दो लिखा हुआ है, इसकी अगली संख्या से गुणा कर लो, बस आंसर हो जाएगा। दो का नेक्स्ट तीन, सात का नेक्स्ट आठ, नौ का नेक्स्ट दस, ग्यारह का नेक्स्ट बारह, खत्म। अब आगे कुछ भी नहीं करना, यही आंसर है। किसको किसको बात समझ आ गई? Pooja Malan, very good evening बेटा। चलो क्लियर हुआ, कोई डाउट इसमें किसी को है तो बताओ। पांच का पच्चीस लिखें, अगली संख्या से गुणा करें। ये इकाई पांच वाला है जो हर जगह लग जाएगा, बट ये केवल इकाई में बारह का एक सौ बत्तीस नहीं लिखा है पिंटू कुमार, ग्यारह का बारह से गुणा किया, ग्यारह इंटू बारह अगर एक सौ बत्तीस होता है तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। विवेक कुमार, विवेक भारती कह रहे हैं सर एक एग्जांपल दीजिए। चलिए मैंने दे दिया एक एग्जांपल, ट्राई करके बताओ एक सौ पैंतीस का क्या होगा। क्या आंसर आएगा बेटा, ट्राई कर लो सारे लोग। पांच का पच्चीस लिखें, थर्टीन का मल्टीप्लाई फोर्टीन से करें, तेरह चौको बावन, तेरह इक्के तेरह पांच अट्ठारह, अट्ठारह दो सौ पच्चीस आएगा। शुभम क्लियर हुआ? किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई दिक्कत है इसमें? तो दो बातें मैंने आपको समझाई, एक जनरल बताया, एक यूनिट पांच वाला बताया। यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं।
बताइए नैना कुमारी, समझ आ रहा है बेटा? आगे बढ़े। ओके, नो समस्या, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि क्या कोई और तरीका है सर इससे आसान? तो बिल्कुल एक तरीका है जो नियर अबाउट 50 है। अगर 50 के आसपास नंबर हो, आसपास वाली बात हम करने जा रहे हैं, ध्यान देना, किसके आसपास? 50 के आसपास। शुभम बेटा साउंड इशू यहां से नहीं है, एक बार आप रिफ्रेश कर लो या रीस्टार्ट कर लो, यहां से साउंड ओके है। अब 50 के आसपास के बारे में एक बात समझो कि हमने 50 के आसपास क्यों बताया कि 50 से आसपास आप आसानी से नंबर निकाल लो। जैसे मैंने बोला कि सर 50 के आसपास 49 लिया जाए तो क्या होगा, 51 लिया जाए तो क्या होगा। लेकिन पहले एक बात समझनी है कि 50 का स्क्वायर याद है किसी को क्या आता है? 50 का वर्ग 2500। इसका मतलब है कि एक बात याद रखें, जब भी कभी भी 50 की कहानी होगी, 50 के आसपास की कहानी होगी, तो आपको बेस लिखना है 25। बेस क्या लिखना है? 25। याद रखें 50 के आसपास के लिए आधार क्या है? 25। आधार का इस्तेमाल कैसे होगा अभी समझाएंगे, ध्यान देना। देखो 49 मैंने लिया जो कि 50 से कितना कम है, अगर ये देखा जाए तो एक कम है कि नहीं, और 51 देखो तो एक ज्यादा है कि नहीं। 50 के आसपास दो संख्याएं मैंने ली, पहला स्टेप मैंने चेक किया 50 से कितना कम कितना ज्यादा, एक कम एक ज्यादा। अभी अब ध्यान देना, एक जो कम है उसका वर्ग लिखना है, तो एक का स्क्वायर एक होता है, माइनस का प्लस होता है, तो टेंशन नहीं लेनी है, जीरो एक लिखना है, क्योंकि डबल डिजिट में लिखना है, पेयर में, जोड़े में। एक का वर्ग भी एक होता है, लेकिन जोड़े में जीरो एक लिखोगे कि नहीं। अब ध्यान दो जीरो क्यों लगाया, जरा बताओ। 50 का 2500 अभी आपने बोला था, तो 2500 में डबल जीरो है ना, यही डबल जीरो मेंटेन करने के लिए जीरो लगाया। अब बेस क्या बताया? 25, बेस 25 है। अब ध्यान देना, 25 में से एक घटा के लिख देना, आंसर हो जाएगा। इधर वाले में 25 में एक जोड़ के लिख देना, आंसर हो जाएगा। किसको समझ आ रहा है? कोई है ऐसा जो समझ पा रहा है?
कोई नहीं है मैदान में। दिव्या करी सर नहीं समझ आ रहा है। ट्रिक तो बहुत जरूरी है लेकिन समझ लो। मैंने क्या बोला, पचास से करनी है तुलना, पचास से तुलना की तो कितना कम पाया, एक कम पाया। एक का वर्ग लिखेंगे लेकिन जीरो एक लिखेंगे। अभय यादव पच्चीस क्यों लिया, मैंने पहले ही बताया भाई पचास का पच्चीस सौ होता है, इसलिए आंसर जो पच्चीस सौ के आसपास आएंगे, इसीलिए पच्चीस को बेस मान लिया। प्रदीप कोई बात नहीं, ध्यान देना बेटा। तो पच्चीस में से एक घटा के आंसर देना है, इधर बढ़ा के देना है, क्योंकि आंसर पच्चीस सौ के ही आसपास आएगा। जैसे हम आपसे कहें सर अड़तालीस का क्या होगा, तो आप कहोगे सर अड़तालीस का मतलब दो कम है, तो हम कहेंगे दो का वर्ग बताओ, तो हम कहेंगे जीरो चार। सिप्रा वो तो ऑल ऑलवेज है, वो तो गोल्डन है, कहीं भी लगेगा। ये थोड़ा सा फिफ्टी के करीब में हम बता रहे हैं, समझो बात को, अभी आप पता चलेगा इसके फायदे। अब पच्चीस में से दो घटा दो खत्म, तेईस जीरो चार। स्पर्श त्रिपाठी, समझ आ रही बात भाई साहब? अगर सत्तावन ले ले तो क्या होगा, कितना ज्यादा है, सात ज्यादा है, सात का वर्ग उनचास, पच्चीस में सात जोड़ें, संगम नहीं समझ आया बेटा? अच्छा धुआंधार समझ गया लिखा हुआ, ओके चलो बहुत बढ़िया। शुभम क्लियर हुआ, राहुल क्लियर, स्पर्श त्रिपाठी क्लियर। ऐसा कोई इसको नहीं समझ आया वो लिखो कमेंट में। कोई ऐसा जिसको लगता हो कि सर हमें आप नहीं समझा सकते जिंदगी में कभी भी, उसको देखते हैं समझा के कि समझा समझ पाता है कि नहीं। कोई ऐसा जिसको नहीं समझा पा रहे हैं लिखो जल्दी से कि सर हमें समझा के दिखाइए, आप नहीं समझा पाए। आ गया, अच्छा कोई ऐसा नहीं है, ओके। पूजा ध्यान दो बेटा, कोई नंबर बोलो, पूजा करी सर एक बार और, कोई नंबर बोलो, अपना लकी नंबर बताओ। पचास के आसपास कोई लकी नंबर है तुम्हारा? सैतालीस, प्रदीप कह रहे सर सैतालीस ले लो, ठीक है सैतालीस से तो पचास से कितना कम बेटा, तीन कम, तीन का वर्ग जीरो नौ, पच्चीस में तीन घटा देना बाईस, पच्चीस में घटाना है ध्यान रखें। आशुतोष कह रहे सर इकतालीस ले लीजिए, इकतालीस लेंगे तो क्या होगा बेटा, उनचास नहीं होगा विवेक भारती, सात का वर्ग नहीं लिखना है, तीन का लिखना है, यही गलती होती है। इकतालीस है कितना कम, नौ कम, नौ का वर्ग इक्यासी, पच्चीस में नौ घटाएं सोलह इक्यासी।
मोहम्मद दानिश मलिक, क्लियर हुआ भाई? पिंटू समझ आया कि नहीं आया? अभी भी नहीं आया? चलो अब अगर ये क्लियर हो गया, अभिषेक नहीं आया अभी भी, ध्यान देना। अगर हम आपसे कहें कि सर कोई जरूरी है, कोई जरूरी है कि क्या 41 से लेके 60 तक चलेगा? नहीं, कोई जरूरी नहीं है। हम अगर आपसे कहें कि 32 का बताओ तो क्या बता पाओगे? बिल्कुल बता पाओगे। कब बता पाओगे? ध्यान देना। कितना कम है 32 वाला, बताते चलना चैट बॉक्स में। कितना कम है 32 वाला? 18। 18 का वर्ग किसको याद है? 18 का वर्ग, 18 का वर्ग जल्दी से बताओ। 324, बहुत बढ़िया। अब देखो लिखते क्या है, पेयर में लिखना है केवल। 2500 में डबल जीरो है तो केवल दो अंक लिखने, 24 लिख दो। 3 को रोक लो, वो हासिल है, 3 हासिल हो गया, रोक लो, 24 लिख दो। अब तरीका क्या है, 25 में से पहले 18 घटाएं तो 7 आएगा कि नहीं? 25 में 18 घटाओ 7 आएगा भाई। और हासिल 3 है, हासिल कभी घटता नहीं है, हासिल हमेशा जुड़ता है, तो 7 3 10 खत्म हो गया। किसको आया समझ में? पिंटू दो ही संख्या लिखेंगे, बिल्कुल दो ही लिखेंगे। किरण तिवारी ध्यान दो बेटा, मैंने दिया 64, चलो ट्राई करके बताओ, 64 का ट्राई करो 50। दिव्यांश 32 वाले में बेटा 18, 18 का 324, 24 लिखना है, 3 हासिल हुआ, 25 में 18 घटाएं, 3 जोड़ें, खत्म। 64 का हल करके बताओ। बिल्कुल लास्ट वाला मेथड भी सही है, उसकी टेंशन नहीं, लास्ट वाला तो सब जगह लगेगा, वो तो मैंने बता ही चुका।
चौसठ कितना ज्यादा है? चौदह ज्यादा है पचास से। चौदह का वर्ग एक सौ छियानबे लिखेंगे, छियानबे एक हासिल होगा कि नहीं? वन नाइनटी सिक्स। अब पच्चीस में से पहले फोर्टीन क्या करते हैं? जोड़ते हैं, पच्चीस चौदह उनतालीस, और एक हासिल भी जोड़ना बाकी है, चालीस छियानवे। सब गड़बड़ सड़बड़ कर दे रहे हो, क्या सीख रहे हो भैया? जब आप वर्ग लिख चुके, दो अंक लिख चुके, बिल्कुल कम वाले में घटाते हैं, ज्यादा वाले में जोड़ते हैं, नजर हटी दुर्घटना घटी, वो तो हो ही जाएगा। ज्यादा वाले में जोड़ेंगे, वो तो पहले ही लिखा हुआ है। अब क्या हर चीज को हम मेल करेंगे तुमको अलग से कि ये लो मेल आ गई, अब जानो। कैरी वाला हमेशा ऐड होगा, कैरी वाला हमेशा ऐड होगा। कैरी कभी माइनस हुआ आज तक दुनिया में? जो तुम्हें हासिल नहीं हुआ उसी को तो हासिल करने के चक्कर में हो। पलक त्रिपाठी कह रही सर ये कहां तक अप्लीकेबल होगा? बिल्कुल यही तो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए तो मैंने आपको बोला था शुरू में ही, अभी बता रहे सबका होगा, तेईस का भी बता देंगे। यही तो बोला था कि जहां तक स्क्वायर याद होंगे वहीं तक लागू होगा। अगर जिसको अट्ठारह का नहीं आता वो बैठा है आराम से, वो नहीं बढ़ पाएगा आगे। आगे तभी बढ़ पाओगे जब ऊपर वाली वैल्यू का स्क्वायर याद होगा। ध्यान देना, जैसे अभी किसी साथी ने कहा कि सर सत्ताईस का निकाल के मुझे बताइए, ध्यान देना भी समझाते हैं, या तेईस का कोई कहा था, तेईस का ध्यान देना, तेईस का कितना कम है, सत्ताईस कम है कि नहीं पचास से? अब इसको सत्ताईस का ही नहीं आता, वो तो बगल वाले को देखेगा ना, और बगल वाला तुमको पहले से ही देख रहा है, तो सत्ताईस का कितना होता है कौन बताएगा? फिरोज ने बता दिया सात सौ उनतीस, बहुत बढ़िया। लिखोगे उनतीस, सात होगा हासिल। अब मैंने क्या बताया, पच्चीस में से सत्ताईस करोगे, घटाओगे तो माइनस दो आएगा कि नहीं? अरे यार पिंटू पहले सुनोगे, तुम तो हमेशा अलग ही सोचते हो। पच्चीस में से सत्ताईस घटाओगे माइनस का दो आएगा, और माइनस दो और प्लस सात पांच होगा कि नहीं? माइनस दो प्लस सात पांच होगा। रूल क्लियर हुआ?
प्रांजल 1209 कहा, तेईस का 1209 कब से आने लगा, कौन सी दुनिया में हो? अरे यार पहले वाला तो सही है ही, हम ये थोड़ी कह रहे हैं, हम कह रहे हैं पहले वाले के अलावा कुछ, यही तो आदत है, पराठा खाने की आदत है तो पूरी पसंद नहीं आती है, कुछ नया नहीं चाहिए, हमेशा वही मटर पनीर ही खाना। क्लियर हुआ? पचास के आसपास कोई भी नंबर की जिसमें भी तुमको लगता हो कि रूल नहीं लगेगा वो मुझे बताओ। पचास के आसपास कोई ऐसा नंबर जिस ऋषिक पचास के लिए केवल आप ये सोचो कि मैक्सिमम हम चौहत्तर तक जाएंगे, क्योंकि उसके आगे अभी हम सौ वाला बता रहे हैं। चौहत्तर तक सोच लो, खत्म। बोलो चौहत्तर तक पचास का बेस लगा लोगे? पूजा 63 का भी हो जाएगा, अभी मैंने बोला 64 का, जैसे वैसे 63 का। देखो 63 का कितना, प्लस थर्टीन, थर्टीन का 169 होता है, वन हासिल रोक लो। अब मैंने बोला 25 में 13 जोड़ो तो 25 13 28 होगा और एक हासिल उनतीस, सॉरी अड़तीस तो उनतालीस, पच्चीस तेरह अड़तीस और एक उनतालीस, उनतालीस उनहत्तर आएगा तिरसठ का। समझ आया? अरे 45 का तो यूनिट प्लेस पांच वाले रूल से लगा लोगे, क्या मजाक कर रहे हो, कुछ भी। बिल्कुल आशुतोष 25 तक याद कर लो, सब हो जाएंगे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। इसीलिए तो चिल्ला चिल्ला कहते हैं यार 30 तक याद कर लो, कोई समस्या नहीं है, हो जाएगा सब। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात समझ आ गई होगी, 25 तक याद कर लो मतलब 26 से लेके 74 तक ये वाला रूल दबा के लगा सकते हो, कोई समस्या नहीं। तो जरा एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दो कि सर बिल्कुल। चलिए आते हैं 100 पर, ध्यान देना। 100 वाले के लिए 100 के करीब में हमने लिया केस। सुरेंद्र तिवारी कह रहे सर 66 का एक बार और बता दो। अच्छा देख लो, 66 है तो कितना ज्यादा, 50 से 16 ज्यादा, 16 का 256 होता है, 56 लिख लेना, दो रोक लेना।
ध्यान दो पूजा, इसमें समझ लेना। सोलह में दो सौ छप्पन में छप्पन लिख लो, दो रोक लेना। अब पच्चीस में से पहले सोलह जोड़ो बेटा, पच्चीस सोलह इकतालीस होगा कि नहीं? पच्चीस सोलह इकतालीस होगा कि नहीं बोलो? पच्चीस सोलह इकतालीस होगा और दो हासिल तिरालीस खत्म। हासिल भी तो बढ़ाओगे आगे, आया समझ में? चलिए ठीक है, ध्यान दो, सौ के आसपास समझना, सौ के आसपास के सौ, तो के सौ होगा तो बेस क्या होगा? बेस भी सौ होगा, ध्यान रखें। के सौ होगा तो बेस भी सौ होगा, ध्यान रखें। क्यों? क्यों? क्योंकि भाई सौ का होता है दस हजार, दस हजार से ही सौ निकाल के बेस मान लिया। ये मत सोचना कि पचास का पच्चीस तो सौ का पचास होगा, आधा नहीं कर रहे हैं। अब ध्यान दो, हम सौ के लिए बेस सौ मानते हैं, पहली बात। दूसरी बात, हम सौ के आसपास कौन सा नंबर लें? चलो आप ही लोगों के नंबर लेते हैं। सौ के आसपास कोई नंबर बोलो, एक नंबर बोलो पहले। 98, पुष्पांजलि ने बोला 98, ध्यान दो। पहले हम अट्ठानबे वाला बताते हैं, अभी सत्तासी वाला भी करा देंगे, टेंशन नहीं लो, बस रुक जाओ, अब बहुत नंबर मिल गए। अट्ठानबे कितना कम? दो कम सौ से। दो का वर्ग होता है चार, लिखेंगे जोड़े में जीरो चार। जोड़े में क्यों लिखा? क्योंकि दो जीरो बाकी हैं दस हजार में, दो जीरो भरने हैं, सोचो। अब ध्यान दो, हमने सौ में से तुलना की, दो पाया, और अगर हम बेस सौ मान के सौ में से ही दो घटाएं तो यहां तो अट्ठानबे ही आ जाए, तो फर्क क्या पड़ा? आप कह रहे हैं सौ में से सर तुलना भी करनी है, आप कह रहे हैं सौ में से घटाना भी है, तब तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा। इसका मतलब है कि जब बेस और केस समान हो तो बेस का इस्तेमाल नहीं होगा, बेस का इस्तेमाल नहीं होगा। अंग्रेजी में लिख लो कि इसका यूज नहीं करना है। तो बेस का यूज नहीं होगा तो होगा क्या? इस अट्ठानबे में ही ये दो घटा देना ऊपर वाला, आंसर हो गया। किसको समझ आया? अगर हम चौरानबे लेते तो कितना कम पाते? छह, छह का होता छत्तीस, चौरानबे में छह घटा दो, समझ आया? कोई कह रहा था सर सत्तासी का बताइए, ध्यान दो सत्तासी वाला कितना कम, सत्तासी वाले में तेरह, तेरह का एक सौ उनहत्तर होता है, लिखेंगे उनहत्तर, एक रोक लेना हासिल। सत्तासी में पहले तेरह घटाओ, चौहत्तर आएगा ना, चौहत्तर में एक जोड़ो पचहत्तर। मोहम्मद मोहसिन अभी समझाते हैं बेटा, ध्यान देना। सत्तासी वाला किसी को आया? चलो एक जरा करके दिखाओ, एक सौ सात का करके दिखाओ। तो सात ज्यादा है, सात का उनचास, एक सौ सात में सात जोड़े एक सौ चौदह, खत्म। वरुण भैया एक सौ चौदह उनचास होगा, सत्रह उनचास नहीं। कोई डाउट है इसमें किसी को? एक सौ सात वाले में कोई डाउट है किसी को? एक सौ बारह का निकाल के दिखाओ। एक सौ बारह का स्क्वायर क्या होगा? बारह ज्यादा है, एक सौ चवालीस का चवालीस लिखें, एक हासिल हो जाएगा, रोक लें कैरी। एक सौ बारह में बारह जोड़ें एक सौ चौबीस और एक कैरी हो गया बेटा वन ट्वेंटी फाइव।
सानू 144 का 44 लिखेंगे, वन कैरी फॉरवर्ड होगा, आपने गलती कर दी। हर्षिता 125 कैसे आया भाई? 112 में 112, 112 में 12 जोड़ेंगे तो 124 आएगा, और एक हासिल भी तो था कैरी लास्ट वाला बेटा। प्रांजल मैंने क्या बोला, 12 स्क्वायर 144 होता है, 44 लिखेंगे, 1 रोक लेंगे, 112 में 12 जोड़ेंगे 124 होगा, 1 कैरी फॉरवर्ड करेंगे 125 होगा। क्लियर हुआ? 121 का निकाल के दिखाओ बेटा। जब बेस मैंने 50 और 100 के बताए हैं तो 50 अगर हम 10 20 बेस बना लेंगे तो इतने रूल हो जाएंगे कि परेशान हो जाओगे। हर बेस का रूल अलग है। आपको हम मेजर स्टॉपेज बता रहे हैं जहां पे बस रुकती है। अंतिमा तिवारी ध्यान दो बेटा, 121 है तो कितना ज्यादा, 21 ज्यादा, 21 का कितना होगा 441, 41 लिखेंगे, 4 होगा कैरी। 121 में 21 जोड़े 142 और 4 जोड़े 146, 14641 क्लियर। 132 का चेक करके बताइए।
कितना एक्स्ट्रा है? Thirty two. अब जिसको थर्टी टू का आता होगा वही एक सौ बत्तीस में बेस लगा पाएगा। तो बत्तीस का एक हजार चौबीस होता है, मैंने आपको बताया था शुरुआत में। इसमें चौबीस लिखेंगे, टेन कैरी होगा। एक सौ बत्तीस में पहले बत्तीस जोड़ें तो एक सौ चौसठ आएगा और दस हासिल भी है तो एक सौ चौहत्तर। सबके कमेंट आ रहे हैं, टेंशन नहीं लो, कमेंट सबके आ रहे हैं। अब है सारिका, गौरव, पुष्पांजलि, दानिश, सबके आ रहे हैं, सानू, अंतिमा सबके आ रहे हैं, युवराज बिल्कुल आ रहा है, टेंशन नहीं लो, ऋषिक बिल्कुल आ रहा है, पिंटू कुमार एक सौ पैंतीस के लिए इकाई में पांच है, वो वाला रूल लगाओ, भूल जाते हो रूल। तो क्या एक बार मुझे ये सारे लोग बता दें, प्रदुमन बिल्कुल आ रहा है, प्रियांशु बिल्कुल आ रहा है, टेंशन नहीं लो। क्या पचास और सौ में कोई समस्या है? चार रूल मैंने केवल सिखाए हैं, एक जनरल, एक इकाई पांच वाला और एक पचास और सौ। अगर बस आप इतना जान जाओगे तो आराम से, पवेंद्र यादव बिल्कुल आ रहा है, सौ दो सौ की रेंज निकाल लोगे, टेंशन नहीं लो। दूसरी बात, बेस मेथड बहुत सारे हैं दुनिया में, बताने को तो हम तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, हजार सब बता सकते हैं, लेकिन इतना यूज नहीं होता है, इसीलिए आपको बस कुछ बेसिक चीजें समझनी है। दूसरा, general rule, golden rule always follow करना है जब कहीं काम ना बने। पचास सौ वाला डायरेक्ट दिमाग में हो जाता है। इसके अलावा बहुत सारे मैंने रूल पढ़ाए हुए हैं, आप यूट्यूब पे भी सर्च करोगे तब भी मेरे पढ़ाए हुए रूल आपको मिल जाएंगे। बोलो क्लियर है इतना? युवराज सिंह जनरल वाला रिपीट कर देंगे, ओके रिपीट करते हैं जनरल वाला। एक नंबर दो, कोई भी जनरल वाला, युवराज कोई नंबर दो अपना, कोई लकी नंबर लिखो, जनरल वाला बता देते हैं एक बार। सैतालीस, ध्यान दो, पिंटू गोल्डन ही जनरल है, सुनते नहीं हो पूरी बात। सैतालीस का बोला, देखो ध्यान दो, सैतालीस का क्या करेंगे, सात का उनचास, चार का सोलह। सबसे पहले दो स्टेप में ब्रेक करें, इकाई वाला अलग करें, बचा हुआ एक साथ लिखें। सात का उनचास, चार का सोलह, चार सते अट्ठाईस का डबल छप्पन, छप्पन जोड़ना है। जोड़ते समय चार का सात गुना अट्ठाईस, उसका दो गुना करें, जोड़ें। जोड़ते समय इकाई के नीचे कुछ नहीं लिखेंगे, छोड़ देंगे। छह चार दस, सोलह पांच इक्कीस, एक बाईस, बाईस जीरो नौ आएगा। अब देखो ये सारी कहानी करने की कोई जरूरत नहीं है भैया, जिसको पचास का बेस आता है वो फटाक से दिमाग में ही कर लेगा। तीन कम जीरो नौ, पच्चीस में तीन घटाओ, बाईस जीरो नौ खत्म। वो कहाँ चक्कर में पड़ेगा ये सब। जिसको आपको पचास का बेस आता है, क्या समस्या है। सिप्रा सिंह बेटा 145 के लिए यूनिट में पांच वाला रूल लगा लो, मैंने आपको पहले ही बोला। चार अंक का स्क्वायर नहीं आएगा, टेंशन नहीं लो। चार अंक में लगेगा लेकिन आएगा नहीं, क्योंकि आपको रूल जो सीखने हैं वो मैक्सिमम दो तीन तक। अगर चार वाला करोगे भी तो आ तो जाएगा, लेकिन करेगा कौन, क्योंकि वो लेंदी होगा। जैसे मैंने आपसे कहा टू थ्री वन टू, अब देखो ब्रेक तो इकाई से ही करना है, तो दो का तो जीरो चार लिख दोगे, लेकिन क्या 231 का स्क्वायर याद है तुम्हें? नहीं याद है। अब क्या करोगे, 231 का अलग से निकालोगे, उसके बाद आप अप्लाई करोगे, रूल वही लगेगा, लेकिन बड़ी संख्या होगी तो आपको यहां तक स्क्वायर याद नहीं है तो डायरेक्ट नहीं होगा। इसीलिए ज्यादा चार पांच छह में नहीं आता है कहीं, दो तीन मैक्सिमम स्क्वायर है। बैंक में नहीं आता चार वाला, स्टेट में कहां से आ जाएगा। पिंटू कुमार 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 बहुत बेस हैं। मैंने क्या बोला, जो जरूरी है हम वो बता रहे हैं। बताने को तुम कुछ भी कर देंगे, कुछ भी बता देंगे, लेकिन इतना तुम भूल जाओगे और कंफ्यूज ऊपर से हो जाओगे, उसकी टेंशन नहीं लो। जितना बताया बस उस पर फोकस करो, उतना क्लियर है उतना पहले प्रैक्टिस करो। पचास सौ में कोई समस्या है किसी को? गोल्डन मतलब, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। ठीक है, कोई समस्या नहीं है तो ध्यान दो, आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से सुनना, कुछ लिखना पढ़ना नहीं पहले।
स्क्वायर रूट निकालने का बचपन में आपने एक तरीका सीखा, स्क्वायर रूट निकालने का बचपन में मैंने एक तरीका सीखा वर्गमूल निकालने का, जिसमें पहले होता था गुणनखंड विधि द्वारा, जैसे 16 आता था तो आप कहते थे कि सर ये दो से दो से दो से दो चार बार होगा, दो जोड़े बाहर आएंगे, एक बार दो, एक बार दो, चार हो जाएगा। लेकिन ये तो तभी संभव है जब संख्या परफेक्ट स्क्वायर हो, पूर्ण वर्ग हो। और एग्जाम में भी अगर आंसर एग्जैक्ट चाहिए तो संख्या का पूर्ण वर्ग होना जरूरी है, अदरवाइज कभी एग्जैक्ट आंसर आएगा ही नहीं। जैसे अगर हम रूट सिक्सटीन के बजाय रूट सेवनटीन लिख दें तो तुम क्या कहोगे, सर चार दशमलव समथिंग होगा, लेकिन समथिंग की जानकारी के लिए तुमने आदमी रखे हुए हैं। अभी हम पूछेंगे समथिंग कितना होगा तो पड़ोसी देखोगे, क्यों? क्योंकि तुम्हें ये डिवीजन मेथड आता नहीं है भाग विधि द्वारा। जिसको भाग विधि द्वारा आता है वही हल कर पाएगा। चार चौको सोलह, फिर एक बच गया, फिर यहाँ चार जोड़ते थे, फिर आठ आता था, फिर दशमलव लगाते थे तो डबल जीरो हो जाता था, फिर ये एक बार जाता था तो इक्यासी लिखते थे। याद आ रहा है? बहुत जमाना हो गया पढ़े हुए, अठारह सत्तावन की आजादी में कूदे थे, उसके बाद निकल नहीं पाए। तो जिसको ये वाला तरीका आता है वो तो बता पाएगा दशमलव के एक अंकों तक, दो अंकों तक, तीन अंकों तक, लेकिन जिसको नहीं आता है वो नहीं निकाल पाएगा। दूसरा, इसमें आपने ये भी देखा होगा, जब हम लोग सिक्स सेवन टेंथ में पढ़ा करते थे तो वहां क्या लिखा रहता था? लिखा रहता था दशमलव के दो अंकों तक हल करें, solve up to three places of decimal, up to two places of decimal लिखा होता था। अगर ये नहीं लिखा होता तो आज तक हम लोग वहीं होते, अभी निकाल ही रहे होते। तो मुद्दा क्या है? मुद्दा है कि या तो आपसे पूर्ण वर्ग दिया जाएगा एग्जाम में, तो पूर्ण वर्ग आने के चांस ज्यादा होते हैं, क्योंकि आंसर एग्जैक्ट अगर चाहिए तो पूर्ण वर्ग वाला ही आएगा। ऐसे सवालों का आंसर कभी एग्जैक्ट नहीं आता है, या तो आपसे वो लगभग पूछें या दशमलव के कुछ अंकों तक पूछें। इसके अलावा और कोई उपाय नहीं है जब संख्या परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगी, पूर्ण वर्ग नहीं होगी। इतनी बात क्या समझ पाए?
ये वो दो बातें बताई हैं जो आपको बचपन से आनी चाहिए, बस याद दिलाया कि ऐसा होता था। चलिए बहुत बढ़िया। अब अगर ये दो बातें क्लियर हैं तो हम आपको एक तीसरा मेथड बताने जा रहे हैं जो डायरेक्ट हो जाएगा, लेकिन वो डायरेक्ट मेथड केवल वही लगता है जब संख्याएं क्या हो, परफेक्ट हो, हिंदी में पूर्ण वर्ग हो। पूर्ण वर्ग का मतलब क्या? जैसे मैंने कहा 25 तो 5 का होता है, मैंने कहा 121 तो 11 का होता है। आप कहेंगे क्या सर कोई पहचान करने का डायरेक्ट तरीका है? नहीं, कोई डायरेक्ट तरीका नहीं है कि कोई देख करके पहचान ले। या तो आपको याद हो या आप निकाल के चेक करें कि क्या पूरे फैक्टर बन रहे हैं। अगर पेयरिंग होती जाएगी, फैक्टर बनते जाएंगे, तो आप बोलोगे कि हाँ सर ये परफेक्ट है, कंफर्म। तो आप कहोगे सर एग्जाम में कैसे होगा? अरे भैया एग्जाम में ऑप्शन होगा, तो जब ऑप्शन पूरा पूरा दिया गया है तो नंबर भी पूरा होगा। ये उसकी जिम्मेदारी है, तुम्हारी नहीं। सवाल बनाने वाले के भी तो कुछ अधिकार हैं, वो भी समझता है कि अगर 26 दे देंगे तो लोग बता नहीं पाएंगे। पिंटू कुमार की कहानी शुरू हो गई। पिंटू कुमार कह रहे हैं सर अंडर रूट थ्री थ्री का बता दीजिए मुझे। इन्होंने अलग से जो है पेमेंट किया है, इनका अलग से ही ट्यूशन चलता है। अरे सुन लो पहले, एड्रेस दे देंगे तुम घर आ जाना। हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं पूर्ण वर्ग बताना है, वो कह रहे हैं ट्रिपल थ्री <laughs> कुछ भी। अरे ध्यान दो, ट्रिपल थ्री परफेक्ट नहीं होता है भाई। तो पहले हम किसकी बात कर रहे हैं, परफेक्ट वाले की। अब जरा एक बात समझो, क्या एक मैंने आपको लिस्ट बना के दिखाई है, उसको ध्यान से देखो, कुछ पता चलेगा। क्या एक का वर्ग एक, दो का चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पांच का पच्चीस, छह का छत्तीस, सात का उनचास, आठ का चौसठ, नौ का इक्यासी, दस का सौ। ये मैंने क्यों लिखा? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि वन टू नाइन ही इकाई में आता है और किसी संख्या के इकाई में या तो एक से लेकर नौ तक या जीरो। तो अगर कोई इकाई अंक एक से लेकर नौ तक है या जीरो है तो उनके स्क्वायर करने पे क्या आता है, ये आपको इस टेबल से देखना है, सीखना है, समझना है।
क्या ये बात समझ आ रही है कि किस संख्या के स्क्वायर में क्या आता है? इकाई में, इकाई की बात कर रहे हैं हम। जल्दी से बोलो, किस संख्या के स्क्वायर में क्या आएगा, ये समझ आया? अगर हम पूछें आपसे, अगर हम आपसे पूछें कि जरा बताओ कि सर, अगर हमारी जो संख्या आएगी वर्गमूल वाली, मान लो 121 आ गया, तो इकाई में क्या है? एक है। तो आपको क्या पहचान करनी है कि सर किस संख्या की इकाई में एक आता है? तो जरा टेबल देख करके बताओ मुझे, इकाई में अगर एक है किसी संख्या के, तो वो किस संख्या के स्क्वायर करने पे आएगा? सुरेंद्र, ए वन और नाइन, एक कब कब आएगा? या तो वन के स्क्वायर में वन आएगा या नाइन के स्क्वायर में आएगा। ध्यान दो, वन के लिए या नाइन के लिए। ऐसे ही अगर इकाई में संख्या चार होती तो उस, वो किसकी, किस संख्या के स्क्वायर में आ सकता है? दो या आठ में। छह कहां कहां आएगा? चार में और छह में। नौ इकाई में है तो कब कब आएगा? तीन और सात में। तीन का नौ, सात का उनचास का नौ, और पांच के लिए केवल पांच। जरा इस टेबल को देखो, इसी टेबल से ही मैंने लिखे हैं। क्या लिखे हैं कि इकाई में अगर एक हो तो उसके लिए संभव संख्याएं क्या हैं, संभव मान, पॉसिबल वैल्यू क्या क्या है? एक या नौ। इकाई में चार है अगर आपकी वर्गमूल के अंदर वाली संख्या में, तो इकाई में क्या होगा? दो होगा या आठ होगा। छह के लिए चार होगा या छह होगा। नौ के लिए तीन या सात, पांच के लिए पांच। ये बात किसको किसको समझ आई? इसके अलावा इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखो तो क्या एक के बाद मैंने दो और तीन लिखा? क्या छह के बाद मैंने सात और आठ लिखा? नहीं लिखा। क्यों? किसी भी संख्या के इकाई में दो तीन सात आठ नहीं आता है स्क्वायर करने के बाद। देखो एक चार नौ छह पांच छह नौ चार एक जीरो, कभी इकाई स्क्वायर करने के बाद कभी दो तीन या सात आठ आया है स्क्वायर करने के बाद, कभी आया है? नहीं आया। मतलब किसी संख्या के इकाई में अगर दो तीन सात आठ आ गया, मतलब कंफर्म है कि वो कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं होगा।
क्या ये बात समझ आ रही है कि टू थ्री सेवन एट इकाई में है तो कंफर्म है कि वो कभी पूर्ण वर्ग नहीं होगा, परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। लेकिन इकाई में एक होना, चार होना, छह होना, नौ होना, पांच होना केवल संभावना व्यक्त करता है कि वो परफेक्ट हो सकता है, केवल पॉसिबिलिटी है, कंफर्म नहीं करता है। कंफर्म तो पूरी संख्या पे होगा। जैसे 121 में इकाई में एक है, परफेक्ट है, लेकिन हम कहें 111, 111 क्या परफेक्ट है? इकाई में तो एक है। अवधेश बेटा रिफ्रेश करो, वॉइस क्लियर है सबको, एक बार बता दो। तो इसीलिए मैंने बोला इकाई में एक आना केवल एक पॉसिबिलिटी क्रिएट करता है, बट टू थ्री सेवन एट आना इस बात की गारंटी देता है कि वो कभी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। तो एक बेसिक सी बात अगर हम आपसे पूछें क्या कि हमने चार नंबर आपको लिख के दिए, इधर देखना लेफ्ट हैंड साइड में हमने चार नंबर लिख के दिए, ए बी सी वन मैंने लिख के दिया, ए बी सी फोर मैंने लिख के दिया, A B B C A five मैंने लिख के दिया, थ्री बी ए डी और यहां लिख दिया मैंने तीन। हम आपसे पूछें इनमें से कौन सा पूर्ण वर्ग नहीं हो सकता है, तो क्या आंसर दोगे? बिल्कुल लास्ट वाला कभी भी पूर्ण वर्ग नहीं हो सकता क्योंकि इकाई में तीन आ गया, और सारे पूर्ण वर्ग हो सकते हैं। मैंने नहीं बोला होंगे, मैंने बोला हो सकते हैं। बात समझ आई इतनी? समय की सीमा है, मेरी छह बजे दूसरी क्लास भी है यूट्यूब पर, लगभग छह बज भी गए होंगे, तो बस इतना ही रखते हैं। इसके आगे कैसे निकालेंगे, कौन से फार्मूले या ट्रिक होंगे, वो अगली बार मुलाकात पे होंगे। अभी जो इतना ही रखो, प्रैक्टिस करो। दूसरी बात, ये टेबल एक बार फिर समझ लेना, जब तक ये नहीं समझ आएगी तब तक सवाल नहीं हो पाएंगे। तो चलिए, that's all, thank you so much, bye bye, take care. पसंद आया होगा सेशन। नहीं, हम डांटते नहीं हैं, पिंटू कह रहे सर डांटना अच्छा लगता है, मैं डांटता नहीं हूं, मैं केवल आपको बताने की कोशिश करता हूं कि थोड़ी सी मेरी बात भी सुन लिया करो, क्योंकि आजकल समस्या यही, कोई सुनता नहीं है किसी की। जब तक आप सुनेंगे नहीं तब तक कैसे समझ आएगा। चलिए ठीक है, तो कल मुलाकात होगी। और यूट्यूब वाले सेशन आप लोग देखते हैं, यूट्यूब वाले सेशन आप लोग बाद में देखते हैं कि नहीं? बाद में। चलिए ठीक, okay, thank you, bye bye, take care.